हाँ इतना कराए हैं।
Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Jharkhand B.Ed entrance 2024 की जितने भी स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये क्लास है और स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक कंप्लीट देखना। आज हम लोग हिंदी का पहला टॉपिक जो कि वर्णमाला है, इसके एमसीक्यू की MCQ Questions की प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। तो और अपने फ्रेंड्स में भी इसे शेयर कर देना। पहला हमारा यहाँ पर क्वेश्चन है, वर्ण वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला किसको कहा जाता है? शब्द समूह को, शब्द गणना को, वर्णों के संकलन को या फिर वर्णों के व्यवस्थित समूह को। राइट आंसर क्या होगा हमारा? वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहा जाता है? वर्णमाला कहा जाता है। यहाँ पर व्यवस्थित रहे या फिर सुव्यवस्थित रहे तो यही आंसर होगा। और अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको आंसर करना है, जो आपको ज़्यादा सुइटेबल लगे, अप्रोप्रिएट आंसर लगे, वही आप यहाँ पर आंसर करेंगे, ठीक है। और teaching aptitude के क्लासेस भी मैं अपलोड कर रही हूँ इसी चैनल पर, तो आप लोग ज़रूर से देखिएगा। विद एक्सप्लेनेशन भी क्वेश्चंस को डिस्कस किया जा रहा है। तो हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या है कि स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं। मूर्धन्य व्यंजन, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता रही हूँ, वर्णमाला में ना वर्ग भी हैं। वर्ग जो है यहाँ पर पांच वर्ग यहाँ पर हैं। पांच वर्ग में कौन कौन से हैं? क वर्ग, च वर्ग, क, च, ट, त और प, ये पांच वर्ग हैं और पांचों वर्ग में पांच पांच वर्ण हैं, ठीक है। तो अब बोला गया है कि मूर्धन्य व्यंजन कौन सा है और इसे स्पर्श व्यंजन भी कहा जाता है। राइट आंसर इसका होगा सेकंड का ऑप्शन सी, जो कि है ड और ढ जो है ये मूर्धन्य व्यंजन है। इसमें कौन कौन से आते हैं मूर्धन्य व्यंजन में? तो सबसे पहले ट वर्ग को लिख लेना। ट वर्ग में क्या आएगा? ट, ठ, ड, ढ, अ आएगा। इसके अलावा यहाँ पर री आएगा, ल आएगा और स आएगा। तो यहाँ पर पांच वर्ण हो गए ट वर्ग में, पाँच, छः, सात, आठ जो हैं ये मूर्धन्य व्यंजन हैं, ठीक है। और हम लोग यहाँ पर वर्णमाला को देख रहे हैं तो टोटल कितने वर्ण होते हैं यहाँ पर? कुल वर्णों की संख्या हिंदी में कितनी? 52 टोटल वर्ण है। इसमें से 11 जो है ना स्वर वर्ण होंगे और इसके अलावा व्यंजन वर्ण कितने होंगे? 39 और दो आयोग वाह वर्ण होंगे जो कि अंग और अ है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, अल्प प्राण वर्ण कौन सा है? सबसे पहले तो इसको हम समझते हैं अल्प प्राण होता क्या है, अल्प प्राण किसे कहते हैं या फिर कौन से वर्णों को कहा जाता है। मैं आपको बताई पांच वर्ग होते हैं जिसे स्पर्श व्यंजन भी इन वर्णों को कहा जाता है। तो पांच वर्ण होते हैं, क, च, ट, त और प, ये पांच वर्ण हैं और सॉरी पांच वर्ग है, पांचों वर्ग में पांच पांच वर्ण होते हैं, ठीक है। तो पांच पांच वर्ण हैं, लाइन वाइज इस टाइप से हैं। और एक बार लिख लेते हैं इसको, क, च, ट, त और प। यहाँ पर वर्ण होंगे पांच पांच, ठीक है। मान लो यहाँ वर्ण है, ये पहला है, सेकंड है, थर्ड, फोर्थ एंड ये वाला फिफ्थ है। अल्प प्राण में वो वर्ण आएंगे जो फर्स्ट में होंगे। यहाँ पर पहला वर्ण, तीसरा वर्ण और पांचवा वर्ण जो होगा उसे अल्प प्राण की कैटेगरी में रखेंगे। और एक होता है महाप्राण जो कि सेकंड में और फोर्थ में जो आएगा उसे क्या कहेंगे, ये महाप्राण कहेंगे, ठीक है। अल्प प्राण कौन से वर्णों को कहेंगे, जो हर वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा नंबर का वर्ण होगा उसे अल्पप्राण, और सेकंड और फोर्थ नंबर वाले को क्या कहेंगे, महाप्राण कहा जाएगा। ऑप्शन यहाँ पर कौन सा राइट आंसर होगा, बी होगा। क जो है ये पहले स्थान पर आता है, क वर्ग का पहला स्थान, और क वर्ग का ही तीसरे स्थान पर ग आता है। क ख छोड़ करके ग जो है ये अल्पप्राण होगा, ख कौन सा होगा, महाप्राण हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, हिंदी वर्णमाला में आयोगवाह वर्ण कौन से होते हैं? तो आयोगवाह वर्ण दो होते हैं और वो दो कौन कौन से हैं, तो अंग और अ है। नेक्स्ट है, हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? टोटल नंबर्स ऑफ वर्ण, वर्ण क्या बोलते हैं इसको, लेटर्स, ठीक है, कितने हैं, तो फिफ्टी टू है। नेक्स्ट है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है? टोटल स्वरों की संख्या कितनी है, तो ग्यारह है, ठीक है। ये अगर आ, अगर ऐसे क्वेश्चन पूछेगा कि उच्चारण की दृष्टि से स्वरों की संख्या कितनी है, तो दस है। इसमें री भी आता है ना, तो री को नहीं माना जाता है। तो उच्चारण की दृष्टि से दस, और ऐसे अगर बोलेगा कि स्वरों की टोटल नंबर्स कितने हैं तो इलेवन हो जाएगा। अक्षर कितने प्रकार के होते हैं? एक, दो, तीन और चार। अक्षर जो है कितने प्रकार के होते हैं, तो ये दो प्रकार के होते हैं। अब यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। देखो अक्षर का मतलब ही होता है वर्ण, ठीक है। वर्ण किसे कहते हैं? वर्ण उसे कहेंगे जिसको हम लोग तोड़ नहीं सकते हैं। सबसे छोटा शब्द तो नहीं बोलेंगे, जिसको हम लोग तोड़ नहीं कर तोड़ नहीं सकते हैं उसे ही वर्ण कहेंगे, यानी कि जिसका टुकड़ा नहीं किया जा सकता है उसे वर्ण कहेंगे। वर्ण को ही अक्षर कहा जाता है। तो वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण होते हैं। अब देखो क्वेश्चन नंबर एट है, मच्छर का वर्ण विच्छेद करें तो कैसे होगा?
पूरा जब रहेगा ना ये व्यंजन, व्यंजन वर्ण है, ठीक है। और व्यंजन वर्ण ना हमेशा व्यंजन वर्ण में अ छुपा हुआ रहता है। व्यंजन वर्ण में हमेशा क्या छुपा रहता है? अ छुपा रहता है। जैसे कि हम क लिखेंगे तो इसका अगर हम वर्ण विच्छेद करेंगे तो क आधा क हो जाएगा प्लस अ हो जाएगा। मान लो हम म लिख रहे हैं तो म आधा हो जाएगा, हलंत लगेगा नीचे में और अ, यानी कि व्यंजन वर्ण में अ वर्ण जो स्वर वर्ण है ये लगा ही रहता है, ठीक है। तो इसी तरह से जो मच्छर है इसका अगर हम वर्ण विच्छेद करेंगे तो आधा म होगा, साथ में अ आएगा, च यहाँ पर आधा है तो आधा का यहाँ पर वही होगा, अ यहाँ पर नहीं आएगा। छ में देखो यहाँ पर गलत हुआ है, गलत दिया गया है। छ में क्या होगा, इस तरह से छ नीचे हलंत होगा, प्लस होगा, फिर अ होगा, उसके बाद र में नीचे हलंत होगा, देन अ होगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर होगा। तो इस तरह से वर्ण विच्छेद आप करेंगे। नेक्स्ट है, हिंदी वर्णमाला में आयोगवाह वर्ण कौन से हैं? आयोगवाह वर्ण दो होते हैं और दो कौन कौन से हैं? तो अंग और अह जो है दो है। और ये 2023 का B.Ed entrance exam हुआ था, एज it is पूछा था, ठीक है। नेक्स्ट है, होठ के आधार पर स्वर को कितने प्रकार के, स्वर के कितने प्रकार के भेद है? यानी कि ओष्ठीय क्या है ये उच्चारण स्थान है। तो स्वर वर्ण, ऐसे कितने स्वर वर्ण हैं जो होंठ से हम उसका प्रोनाउंस करते हैं, उच्चारण करते हैं? दो, तीन, चार या फिर पाँच। राइट आंसर क्या होगा? दो होता है। और कौन कौन से हैं? तो हर्षऊ होगा और दीर्घऊ होगा। ये क्या है? स्वर वर्ण है जो कि, और इसका उच्चारण स्थान कौन सा है? तो होंठ से उच्चारण करते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से ह्रस्व स्वर नहीं है। अब ह्रस्व स्वर किसे कहा जाता है ये भी जानेंगे। ह्रस्व स्वर उसे कहते हैं जिसको उच्चारण करते समय ना अधिक समय नहीं लगता है, ठीक है। स्वर के भी तीन प्रकार हैं। पहला यहाँ पर ह्रस्व स्वर होगा, दूसरा दीर्घ स्वर होगा और तीसरा दीर्घ होगा और तीसरा प्लुत, कैसे लिखते हैं, प्लुत स्वर होगा, ठीक है। तो ह्रस्व स्वर में क्या होता है, इसको ध्वनि में या फिर जब भी हम उच्चारण करते हैं तो कम समय लगता है। दीर्घ स्वर में ह्रस्व स्वर का उच्चारण करते टाइम जितना समय लगता है उससे दो गुना लगता है और प्लुत में यहाँ पर तीन गुना समय लगता है उच्चारण करने में। तो कौन सा नहीं होगा ह्रस्व स्वर? राइट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन फर्स्ट वाला दीर्घई होगा, जो कि ह्रस्व स्वर नहीं है।
ओ है, हरसई है, हरसऊ, हरसऊ दीर्घ, हरसऊ है, और इसके अलावा और एक है जिसको ह्रस्व स्वर कहा जाता है, आ, री भी आएगा, ठीक है, री को भी ह्रस्व स्वर कहते हैं और ह्रस्व स्वर को ही ना मूल स्वर भी कहा जाता है। नेक्स्ट है अघोष व्यंजन होते हैं। अघोष, घोष और अघोष भी जानना जरूरी है। तो जैसे मैं आपको बताया कि पांच वर्ग होते हैं, कौन कौन से पांच वर्ग हैं? क, च, ट, त, एक प होगा ना, क, च, ट, त और प, ये पांच वर्ग होते हैं। और हर वर्ग की जो पहली और दूसरी ध्वनियाँ जो होती है उसे अघोष कहा जाता है। अघोष किसे कहेंगे? जैसे क वर्ग है ना, तो क और ख ये क्या है? अघोष है। च का च और छ क्या है? ये भी अघोष है। यानी कि पहला और दूसरा लाइन में जो आएगा उसे अघोष कहेंगे। और एक घोष शब्द आता है तो हर वर्ग का अंतिम तीन क ख, जैसे ये क्या हो गया? अघोष हो गया। घोष में क्या होगा? क ख ग घ और अंग, ये क्या हो गए? ये घोष हो गए। तो इसी तरह से समझना है, अघोष जो है हर वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण अघोष होता है, तीसरा, चौथा और पांचवा क्या होता है? घोष होता है। तो यहाँ पर देखो क्या दिया हुआ है कि वर्ग के प्रथम व द्वितीय, द्वितीय वर्ग, वर्ग के तृतीय या फिर चतुर्वर्ग। तो अघोष हम किसे कहेंगे? अभी जस्ट मैं आपको बताई, तो हर वर्ग के यानी कि प्रत्येक वर्ग के पहला और दूसरा जो वर्ण होगा उसे ही अघोष कहेंगे, और तीसरा, चौथा और पांचवा वाला जो होगा उसे क्या कहेंगे? घोष कहेंगे। वर्णमाला में संयुक्त स्वर कौन से हैं? संयुक्त स्वर यहाँ पर पूछा है, राइट आंसर होगा अ, अ होगा और औ जो है, औ जो है ये संयुक्त स्वर है, ठीक है। नेक्स्ट है ए और ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? नासिक्य, मूर्धन्य, ओष्ठ्य या फिर कंठ तालव्य। किसे इसे मतलब क्या कहेंगे? यानी कि ए और ऐ जब हम बोल रहे हैं तो उसका प्रोनाउंस कैसे हो रहा है, उच्चारण कैसे हम कर रहे हैं? तालु से कर रहे हैं। एक बार प्रोनाउंस करके देखो, ए और ऐ, तो राइट आंसर इसका क्या होगा? फोर्टीन का ऑप्शन डी होगा, जो कि कंठ और तालव्य ये दोनों का ही यूज यहाँ पर हो रहा है इसको उच्चारण करने में। कंठोष्ठ्य ध्वनि का उदाहरण है, कंठ से भी इसका उच्चारण होगा और ओ, ओ, ओष्ठ यानी कि ओष्ठ होंठ से भी होगा, तो वो कौन सा होगा? राइट आंसर यहाँ पर होना था क तो होगा नहीं, क्योंकि क कंठ से बस हो रहा है।
त भी नहीं होगा, त दंत या फिर तालु ऐसे होगा। तो कंठोष्ठ से अ और यहाँ पर जो ओ है ये इनका उच्चारण स्थान क्या है? कंठोष्ठ है। कंठ से भी हो रहा है और ओष्ठ से भी हो रहा है। क वर्ग का उच्चारण कौन सा है? क, आप प्रोनाउंस करो क, यानी कि कंठ से। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर होगा। च वर्ग का उच्चारण क ख ग घ च, च का क्या होगा? तालु से होगा, ऑप्शन बी। क वर्ग कंठ से, त वर्ग सॉरी च वर्ग यहाँ पर तालु से, ट वर्ग कहाँ से? मूर्धा से, त वर्ग होगा दंत से और प वर्ग होगा होष्ठ से। तो च वर्ग है ये तालु से होगा। ट वर्ग का उच्चारण स्थान आप एक बार बोलो ट, ट तो ये मूर्धा से हो रहा है, ऑप्शन सी। यानी कि जो तालु है हमारा, तालु के पीछे से वो हमारा जो जीभ है तालु के पीछे टच हो रहा है, यानी कि मूर्धा से हो रहा है। त वर्ग का उच्चारण उच्चारण किस वाक स्थल से होता है? त, तो ये दंत से, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। प वर्ग का उच्चारण स्थान कहाँ से हो रहा है? बोल के देखो प, तो ये ओष्ठ से। ट्वेंटी Questions कंप्लीट होते हैं और इन्हीं में से आपको क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। अल्प प्राण, महाप्राण, आयोग वाह क्या किसे कहते हैं और घोष अघोष, यही सब आपको जानना है और उच्चारण स्थान तो जानना ही है, ठीक है। और हिंदी में 15 Questions पूछे जाएंगे B.Ed Entrance Exam में। तो और भी जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, इसकी भी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे।